सेफ अली खान और करीना कपूर के लाडले तैमूर ने आज तक नहीं देखी है कोई बॉलिवुड फिल्म चार किड होने के बावजूद तैमूर नहीं देख सकते हैं फिल्मे नन्हे जे को भी रखा जाता है टीवी से दूर अपने दोनों शेहजादों के फिल्मे देखने से सेफ करीना को है सकते दराज जी हाँ यूँ तो तैमूर अली खान और जे बॉलिवुड के दो बड़े फिल्मी घरानों से तालूख रखते हैं उनकी फैमली के कई मेंबर्स फिल्म इंडस्ट्री से ही जुड़े हुए हैं तैमूर और जे के सिर्फ मम्मी पापा ही नहीं बलकी नाना नानी दादी बुआ मासी मामा मामी यहां तक की बड़े भाई बेहन सारा और इब्राहिम भी बॉलिवुड फिल्मों में काम करते हैं फिर भी तैमूर और जे को फिल्में देखने की इजाज़त नहीं है एक साल के जे तो फिर भी अभी बहुत छोटे हैं लेकिन फांच साल के हो चुके तैमूर ने भी बॉलिवुड फिल्में नहीं देखी है ये खुलासा किया है तैमूर और जे की दादी शर्मिला टेगोर ने देरसल गुजरे जमानी के भी नित्री शर्मिला टेगोर लंबे वक्त के बाद फिल्म गुल मोहर से फिल्मी दुनिया में वापसी कर रही है पूरे 11 साल के ब्रेक के बाद शर्मिला टेगोर का कमबाक हो रहा है उनकी आखरी फिल्म ब्रेक के बाद थी जिसमें उन्होंने दिपिका पदुकोन और इमरान खान के साथ काम किया था 11 साल के लंबे गैप के बाद फिल्मी परदे पर लोट रही शर्मीला टेगोर से हाल ही में एक इंटर्व्यू में सवाल पूछा गया था कि स्क्रीन पर उन्हें देख कर उनके ग्रैंड किड्स का क्या रियाक्शन है इसी सवाल का जवाब देते हुए शर्मीला टेगोर ने चौकाने वाला खुलासा किया है अपने पोते, पोती और नातिन की रियाक्शन के बारे में बात करते हुए शर्मीला ने बताया कि तैमूर और जे को फिल्मे देखने की पर्मीशन नहीं है हाना कि बाद में जब वो मुझे ओन स्क्रीन देखेंगे तो उनका रियाक्शन अलग ही होगा इसके साथ ही शर्मीला टेगोर ने ये भी बताया कि भले ही तैमूर और जे ने उन्हें अभी तक आन स्क्रीन ना देखा हो लेकिन नातिन इनाया खेमू से उन्हें पहले ही बधाई मिल चुकी है इनाया की तरफ से उन्हें एक बधाई संदेश मिला था जो की इनाया की मौम सोहा ली खान ने उन्हें भेजा था बड़े पोता पोती सारा ली खान और इब्राहिम के रियक्शन के बारे में बात करते हो है शर्मिला ने कहा कि सारा और इब्राहिम दोनों बड़े हो गए हैं और जब वो फिल्में देखते हैं तो उन्हें अच्छा लगता है क्योंकि उनके पास आपने अच्छा किया कहने के अलावा कोई दूसरा आप्शन ही नहीं होता शर्मिला टेगोर की इन बातों से साफ जाहिर है कि नवाब सैफ और उनकी बेगम करीना अपने दोनों लाडलों को पेहर डिसिप्लिन पर वरिश दे रहे हैं दोनों की आदतों पर करीना की सक्त नजर रहती है सैफ करीना पहले भी कई इंटरव्यूज में कह चुके हैं कि छोटी सी उम्र में उनके बच्चों को जो लाइम लाइट मिल रही है उससे उन्हें डर लगता है वो चाहते हैं कि स्टार किड्स होने के बावजूद उनके बच्चे जमीन से जुड़े रहें इसके लिए सैफ करीना अपने बच्चों को हॉस्टल में भेजने से भी परहेस नहीं करेंगे टीवी देखने से ज़ादा वो अपने बच्चों को फिजिकल अक्टिविटीज में बीजी रखना चाहते हैं टैमूर तो अभी से ही टाइकवांडो चेंपियन बनते जा रहे हैं बीते दिनों ही टैमूर ने जुड़ो कराथे में यलो बेल्ट हासे ही की है पीरो रेपोर्ट इट्वेंटीफोर